Welcome to new lesson. इस लेसन में मैं आपसे बात करूंगा अबाउट app campaigns, राइट। तो ये है हमारा लेसन नंबर वन app campaigns का, और कल हम करेंगे लेसन नंबर टू। तो app campaigns क्या होती हैं, राइट? अब देखो, आजकल आप देखोगे कि बहुत सारे लोग जो हैं वो अपने बिजनेस के लिए ऐप्स बनाते हैं, एंड्रॉयड ऐप्स बनाते हैं, आईओएस ऐप्स बनाते हैं। उन्हें लगता है, मेजॉरिटी लोगों को लगता है कि ऐप बनाना, बनाने का मतलब है कि they will start making money, जबकि ऐसा है नहीं। ऐप बनाना is the only first step. App बना के होगा क्या? आप जाओगे प्ले स्टोर में तो करोड़ों ऐप पड़े हैं, but are all of them making money? Answer is no. क्यों? They are not making money because लोगों ने वो ऐप डाउनलोड नहीं किए, उन्होंने अपने ऐप की मार्केटिंग नहीं की। तो ऐप बनाना तो आसान काम है, किसी से भी बनवा लो पैसे देके। मुश्किल काम क्या है? ऐप की मार्केटिंग, ऐप का इंस्टॉल, राइट। और इसके लिए आप क्या यूज कर सकते हो? Google Ads. जो Google Ads का app campaign है वो बहुत ही इजी टू सेटअप है। गूगल जो है वो क्या करता है, तो गूगल आपके ऐप्स के इंस्टॉल बढ़ा सकता है, या फिर गूगल आपके ऐप के अंदर जो परचेजेज होती हैं वो इंक्रीज करा सकता है अपनी एड्स के थ्रू। ठीक है जी। जो app campaigns होती हैं वो चलती हैं आपके गूगल सर्च पे, गूगल प्ले पे, आपका यूट्यूब पे, जीमेल पे, डिस्प्ले नेटवर्क पे, हर जगह आप app campaigns चला सकते हो और अपने बिजनेस के लिए डिजायर्ड रिजल्ट अचीव कर सकते हो। ठीक है, जो गूगल है वो आपका यूज करता है मशीन लर्निंग की टेक्नोलॉजी और उसकी हेल्प से वो आपके बिड्स को ऑप्टिमाइज करता है, एड्स बनाता है और आपकी एड्स को ऑप्टिमाइज करता है। तो app campaigns बनाना बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा इजी है, बहुत ही इजी काम है app campaigns बनाना। बट app campaign बनाने से पहले आपको अपने डेवलपर की हेल्प चाहिए, जिसने भी आपका ऐप डेवलप किया है। आपको ऐप डेवलपर की हेल्प चाहिए किस चीज के लिए? तो आपको ऐप डेवलपर की हेल्प चाहिए कन्वर्जन ट्रैकिंग के लिए, राइट। आपको ये पूरा ट्रैक करना पड़ेगा ना कि कितने ऐप इंस्टॉल हुए, क्या-क्या एक्शन अचीव हुआ। तो आपको कन्वर्जन ट्रैकिंग करना बहुत बहुत जरूरी है और इसमें आपको अपने डेवलपर की हेल्प लेनी पड़ेगी जिसने भी आपका ऐप डेवलप किया है, राइट। अब कन्वर्जन ट्रैकिंग के लिए आप यूज कर सकते हो Google Analytics for Firebase, ठीक है। इसकी हेल्प से आप, आपका जो डेवलपर है वो जो गूगल एड्स के कन्वर्जन ट्रैकिंग है, गूगल एनालिटिक्स के जो कन्वर्जन ट्रैकिंग है वो इंप्लीमेंट कर सकता है और आप ट्रैक कर सकते हो कि कितने इंस्टॉल हुए, क्या हुआ। इसके अलावा आप चाहो तो क्या कर सकते हो, आप थर्ड पार्टी एनालिटिक्स टूल्स जो हैं, बड़े सारे थर्ड पार्टी एनालिटिक्स टूल हैं जिनके साथ आप अपने गूगल एड्स अकाउंट को इंटीग्रेट कर सकते हो, राइट। और आप ये ट्रैक कर सकते हो कि कितने ऐप इंस्टॉल हुए और क्या-क्या और एक्शन लोग आपके गूगल एड्स के थ्रू आपके ऐड के अंदर ले रहे हैं, राइट। अब अगेन इसके लिए आपको थोड़ा अपने डेवलपर की हेल्प चाहिए और आपका जो डेवलपर है वो आपकी इंस्टॉलेशन में हेल्प कर देगा, जिसकी हेल्प से आप सारी चीजें ट्रैक कर सकते हो, ठीक है। अब बात रही ऐप कैंपेन्स दिखती कहां कहां है, तो आप अपनी ऐप कैंपेन्स दिखा सकते हो गूगल सर्च पे, राइट। आप अपनी ऐप कैंपेन्स दिखा सकते हो प्ले स्टोर पे। आपने देखा होगा जब भी आप प्ले स्टोर पे सर्च करते हो तो आपको वहां पे बड़ी सारी एड्स दिखती हैं, तो गूगल सर्च पे दिखा सकते हो, गूगल प्ले स्टोर पे दिखा सकते हो, आप ऐप कैंपेन्स यूट्यूब पे दिखा सकते हो। आपने बड़ी सारी जोमेटो वगैरह की एड देखी होगी जहां कहते हैं इंस्टॉल ऐप, है ना, तो आप जोमेटो आप यूट्यूब पे एड दिखा सकते हो। अब अगला सवाल है कि ऐप इंस्टॉल से आप अचीव क्या-क्या कर सकते हो, राइट। तो आप अचीव कर सकते हो पहली चीज मोर इंस्टॉल्स, ठीक है, लोग ज्यादा से ज्यादा आपका ऐप इंस्टॉल करें, ठीक है, पहला चीज आप ये वो कर सकते हो अचीव। दूसरा चीज आप क्या अचीव कर सकते हो कि लोग आपके ऐप के अंदर आके कुछ एक्शन ले, लाइक ऐप के अंदर आके वो आपका प्रोडक्ट परचेज करें, ऐप के अंदर आके वो आपका प्रोडक्ट ऐड टू कार्ट करें, है ना, आप ये सारी चीजें अचीव कर सकते हो। इसके अलावा आप चाहे तो वैल्यू के हिसाब से भी अपनी ऐप को या अपनी एड को ऑप्टिमाइज कर सकते हो कि आप चाहते हो कि ज्यादा से ज्यादा वैल्यू की चीजें लोग आके आपके ऐप के अंदर खरीदें, ठीक है। और जो app campaign है ये बड़ी यूनिक होती है। आपको करना क्या होता है app campaign के अंदर, आपको कुछ टेक्स्ट लिखना होता है, कुछ वीडियोस देने होते हैं, कुछ इमेजेस देने होती हैं, और यूजिंग दिस प्लस गूगल क्या यूज करता है, जो आपका प्ले स्टोर की लिस्टिंग है वहां से जो भी आपने डिटेल्स लिखी हुई है, जो भी आपने कीवर्ड्स लिखी हुई हैं, वो सारी डिटेल्स यूज करके Google right set of people को आपकी एड दिखाता है। और जो भी आपका डिजायर्ड गोल है, लाइक ज्यादा से ज्यादा इंस्टॉल, ज्यादा से ज्यादा एक्शन, लाइक ज्यादा से ज्यादा परचेजेस, तो ये सारी चीजें करने में गूगल आपको हेल्प करता है। ठीक है जी, तो ये एक ओवरव्यू था about Google Ads app campaign. Again आपको थोड़े डेवलपर की अपनी हेल्प चाहिए कन्वर्जन ट्रैकिंग के लिए app campaigns के। कल के लेसन में हम app campaign बनाना सीखेंगे कि कैसे आप app campaigns बना सकते हो। ठीक है जी, thank you so much for watching this lesson.